अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आपका फिर से मैं स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल Kuwait खबर यूट्यूब चैनल पे। तो साथियों, आज की वीडियो में कुवैत से सबसे पहली जो खबर आ रही है, कुवैत में सेवन्थ रिंग रोड में एक घटना घटी है। साथियों, सेवन्थ रिंग रोड आप जानते ही होंगे, कुवैत में बहुत ही बड़ी दोस्तों ये एरिया है, बहुत ही वहाँ बड़ी बड़ी दोस्तों हाईवे वहाँ पे है। तो वहाँ पे एक कार जो थी काफ़ी तेज़ी से आ रही थी और साथ ही वहाँ पे गवर्नमेंट प्रॉपर्टी को जो रोड में लगा होता है, जो भी चीज़ें होती हैं ट्रैफिक वगैरह की, उसके तोड़ते हुए आगे निकल गया। जिसके बाद सीसीटीवी कैमरा में वो वीडियो तो कैप्चर हो गया और उस कार का नंबर को भी कैप्चर दोस्तों कर लिया गया। फिलहाल साथियों पुलिस जो है उसको तलाश करके गाड़ी को पकड़ लिया गया है और गाड़ी को कैप्चर भी ले लिया गया है। साथियों, घटना कल रात की घटना है और रात में दोस्तों ये घटना घटी जिसमें पूरा रोड सन्नाटा होता, उसी के दौरान ये घटना है। फिलहाल किसी को कुछ हुआ नहीं है, पर दोस्तों जो भी लोग इसमें शामिल थे उसे पकड़कर गिरफ्तार कर कर कानूनी कार्रवाई, लीगल एक्शन लिया जा रहा है। अगली जो अपडेट दोस्तों आ रही है साथियों, कुवैत में ड्रग ट्रैफिकिंग को लेकर। भाइयों, कुवैत में ड्रग ट्रैफिकिंग काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुकी है, जैसा कि आप लोग जानते होंगे। अलग अलग एरियाओं में, चाहे होस्ट, चाहे वो कॉलेज हो, यूनिवर्सिटी हो, स्कूल हो, बच्चे जो हैं वहाँ पे नशे, नशा का चीज़ काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल करने लगे हैं। काफ़ी बच्चे वहाँ पे नशा वगैरह भी करने लगे। तो दोस्तों कुवैत में वहाँ पे दो ड्रग ट्रैफिकर को वहाँ पे पकड़ा गया है, जो स्मगलिंग करते हुए पाया गया लगभग तीस किलो का हैसिस। अब साथियों, कुवैत हैसिस क्या होता है, खैर मैं इसके बारे में नहीं जानता हूँ, हो सकता है कोई नशीली चीज़ होती होंगी। तो तीस किलो का हैसिस को पकड़ा गया है, जब्त किया गया है। फिलहाल जो भी लोग इसमें शामिल थे दोनों को देने कुवैती नागरिक हैं। साथियों, इसमें प्रवासी लोग इसमें शामिल नहीं हैं, दोनों कुवैती नागरिक हैं जो काफ़ी दिनों से ये लोग ड्रग ट्रैफिकिंग का काम कर रहे थे। फिलहाल पुलिस की तरफ से दोनों को अरेस्ट कर लिया गया है और तीस किलो जो हैसिस जो पकड़ा गया उसे भी जब्त कर लिया गया है और दोनों पर सख्त कानूनी कार्रवाई करके उनको जेल भी भेज दिया जाएगा। अगली जो खबर आ रही है एमओआई की तरफ से, मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर की तरफ से एक सिक्योरिटी कैंपेन दोस्तों लॉन्च किया गया है एमनेस्टी पीरियड खत्म होने के वजह से। तो भाइयों, मैंने आपको बताया था कि कुवैत में एमनेस्टी पीरियड खत्म होने वाला है तीस जून दो हज़ार चौबीस को। तो साथियों तीस जून खत्म हो चुका है, एमनेस्टी पीरियड दोस्तों स्टार्ट हो चुकी है। तो साथियों अलग अलग एरियाओं में अब वहाँ पे छानबीन की जा रही है under supervision lieutenant general Sheikh Salim Nawaf Al Ahmad Al Sabah के तरफ से। तो साथियों ये हेड है, उन, उनके तरफ से ये छानबीन की जा रही है। बहुत सारे लोगों को पकड़ा भी गया है, बहुत सारे प्रवासी को वीज़ा वायलेशन के आरोप में पकड़ा गया, बहुत सारे प्रवासियों को रेसिडेंसी वायलेशन के आरोप में पकड़ा गया। तो सभी पर लीगल एक्शन लिया जा रहा है। लीगल एक्शन लेकर कानूनी कार्रवाई करके उन लोगों को कुवैत से हमेशा के लिए डिपोर्ट किया जाएगा। अगली खबर दोस्तों आ रही बहुत ही बड़ी खबर और बहुत ही बड़ी गुड न्यूज़ है, क्योंकि छुट्टी को लेकर है। साथियों बता दूं आपको, संडे सात जुलाई को पब्लिक हॉलीडे होगा कुवैत में on the occasion of Islamic Hijri. साथियों जैसे कि आप लोग जानते हो मुहर्रम का चांद होने वाला है और मुहर्रम हम लोग इस्लाम धर्म में मुहर्रम का चांद होता है वो हम लोग इस्लामिक ईयर होता है, यानी पहली तारीख होती है। तो सात तारीख को दोस्तों आप सभी भाइयों को छुट्टी रहेगा, क्योंकि इस्लामिक ये हिजरी है, न्यू ईयर है, चौदह सौ छियालीस हिजरी से कहा जाएगा। संडे के दिन सात जुलाई दो हज़ार चौबीस को आपको छुट्टी रहेगा और आठ जुलाई को दो हज़ार चौबीस को मंडे से फिर से पूरी तरह से ओपन कर दिया जाएगा। तो जो भी लोग आप लोग कुवैत में भाई लोग रहते हो तो आप लोग के लिए बहुत ही अच्छी खबर है, आप लोग एक दिन घर पर आराम वगैरह कर पाओगे। तो दोस्तों ये कुछ खबरें थी, अपडेट्स थी जो कुवैत से आ रही थी, मैंने अब तक शेयर किया। आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी हो। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो पे। जय हिंद, अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।